Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज के इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 12th biology chapter number 2 sexual reproduction in flowering plants के NEET previous years question last 33 years के 1988 से लेकर neet 2020 तक के। ओके, इस चैप्टर के अंदर टोटल 122 क्वेश्चन है, तो ये वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो सकती है, सभी क्वेश्चन के लिए वीडियो को कंप्लीट देखें। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको इससे पहले वाले और वीडियोस नहीं देखे तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट लिंक मिल जाएगा, और आगे वीडियोस के लिए हमें कमेंट बॉक्स में बताना कि अगर आप चाहते हो कि सभी चैप्टर ऐसे ही कंप्लीट करवाया जाए तो भी हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Biology और Chemistry के नोट्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है वो pre fertilization, that is structure and events. यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है neet 2020 के अंदर, the plant part which consist of two generation one within the other, यानी हमसे पूछा गया कि कौन से प्लांट पार्ट के अंदर दो जनरेशन देखने को मिलती है, एक जनरेशन सेकंड जनरेशन के अंदर होती है, इनसाइड होती है। तो यहाँ पे देखा गया, पहले क्या लिखा गया देखिए, pollen grain inside the anther, germinated pollen grain with two male gametes, seed inside the fruit and embryo sac inside the ovule. Okay, तो इस क्वेश्चन में बहुत बच्चे जो वो कंफ्यूज हो सकते हैं। एक्चुअली में अगर आप बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के अंदर जो प्लांट किंगडम का दो पैराग्राफ के अंदर पोर्शन लिखा हुआ है ncert के अंदर, उसको अच्छे से पढ़ते हो तो वहाँ पे अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन के बारे में बताया गया है, और वहाँ पे टोटल टू जनरेशन होती है। एक होती है आपको स्पोरोफाइटिक, स्पोरोफाइटिक होती है वो होती है आपकी डिप्लोइड, और एक होती है आपकी गेमिटोफाइटिक, वो होती है हिप्लॉइड। ओके, यानी डिप्लोइड स्पोरोफाइटिक और गेमिटोफाइटिक हैप्लॉइड जो प्लांट्स के अंदर चलती रहती है। अल्टरनेट ऑफ जनरेशन का मतलब है गेमिटोफाइट से बनेंगे स्पोरोफाइट और स्पोरोफाइट से बनेंगे गेमिटोफाइट। ओके, तो यानी हमें यहाँ पर वो स्ट्रक्चर बताने जो डिप्लोइड के अंदर हैप्लॉइड है। तो सबसे पहले देखिए पोलन ग्रेन जो होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, बट जो आपका एंथर होता है वो डिप्लॉइड होता है। तो सबसे पहले जो पोलन ग्रेन जो है वो हैप्लॉइड डिप्लॉइड के अंदर है, मतलब गेमेटोफाइट स्पोरोफाइटिक के इनसाइड में है, one within the other. Second यहाँ पर देखिए एम्ब्रियो सेक जो होता है वो होता है आपका हैप्लॉइड। एम्ब्रियो सेक क्या होता है आपका हैप्लॉइड होता है, और यहाँ पर जो आपका ओव्यूल होगा, ओके, जो यहाँ पर ओव्यूल होगा वो क्या होगा, डिप्लॉइड होगा। तो यहाँ पर हमारा क्या निकल के आएगा कि हमारा यहाँ पर एम्ब्रियो सेक तो हो गया हैप्लॉइड और ओव्यूल हो गया हमारा डिप्लॉइड। तो यहाँ पर भी हो गया कि आपकी गेमेटोफाइटिक है वो स्पोरोफाइटिक के अंदर है। तो फर्स्ट एंड फोर्थ जो है वो ऑप्शन होने चाहिए। अब देखिए 1 only, 1 2 and 3, 3 and 4, 1 and 4, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी 1 एंड 4 जो वो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन को शो कर रहा है यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं सेकंड क्वेश्चन भी neet 2020 का है। In water hyacinth and water lily pollination take place by, water hyacinth और वाटर लिली के अंदर पोलिनेशन कैसे होता है? इंसेक्ट और wind, water current only, wind and water, insect and water. Actually में नाम तो यहाँ पर वाटर वाटर आता है, बट एक्चुअली में यहाँ पर जो पोलिनेशन होती है वो वाटर के थ्रू नहीं होती है। यहाँ पर जो पोलिनेशन होती है वो इंसेक्ट एंड विंड के थ्रू होती है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन है प्योर ncert बेस्ड। ओके, नेक्स्ट हमारा NEET 2019 उड़ीसा स्टेट के लिए जो एग्जाम हुआ था उसका क्वेश्चन है, which is the most common type of embryo sac in angiosperm, यानी सबसे कॉमन टाइप का एम्ब्रियो सेक कौन सा होता है। ऑप्शन है tetrasporic with one mitotic stage of division, monosporic with three sequential mitotic division, monosporic with two sequential mitotic division and bisporic with two sequential mitotic division. सबसे पहले आप यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे हैं टेट्रास्पोरिक, मोनोस्पोरिक और बाइस्पोरिक क्या होता है। एक्चुअल में प्योर एनसीईआरटी का बेस्ड यही है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। होता क्या है, जब आपका मियोसिस होता है तो जो आपका मेगास्पोर मदर सेल होता है एमएमसी, वो टोटल फोर सेल्स बनाता है और उनमें से कितने एक्टिव रहते हैं, आपके केवल वन एक्टिव रहते हैं, थ्री डी जनरेट हो जाते हैं। तो जो वन एक्टिव रहेगा तो उसको बोलेंगे मोनोस्पोरिक, अगर टू एक्टिव होंगे तो उसको बोलेंगे बाइस्पोरिक, अगर चारों के चारों एक्टिव होंगे तो उसको बोलेंगे टेट्रा, और अगर थ्री एक्टिव होंगे तो उसको बोलेंगे ट्राइस्पोरिक। ये तो हो गया हमारा यहाँ तक क्लियर कि मोनोस्पोरिक वहाँ पर डेवलपमेंट होती है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि सीक्वेंशियल डिवीजन कितनी चलती है। अब आपको पता होना चाहिए सेवन सेल्ड एट न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस एट बनानी है तो हमारे पास सबसे पहले एक हो गया, वहां पर जब चलेगी तो यहाँ से बन जाएंगे टू, फिर एक और चलेगी तो यहाँ पे बन जाएंगे हमारे पास फोर, और फोर के अंदर एक और चलेगी तो हमारे पास टोटल बन जाएगी एट न्यूक्लियस। तो यहाँ पर पहली मियोटिक डिवीजन, माइटोटिक डिवीजन जो हो रही है वहाँ पे टू बन रही है, फिर सेकंड हो रही है वहाँ पे टू से फोर बन रही है, और थर्ड भी हमारे फोर से एट बन रही है। तो टोटल जो सीक्वेंशनल माइटोटिक डिवीजन होगी वो थ्री होगी। तो हमारा आंसर आ जाएगा बहुत ही आसानी से monosporic with three sequential mitotic division. Okay, next हम देख लेते हैं NEET 2019 उड़ीसा स्टेट के लिए ही है। What type of pollination take place in Vallisneria? Vallisneria के अंदर कौन सी पॉलिनेशन होती है? Pollinated occur in submerged condition by water, flower emerge above the surface of water and pollinated occur by insect, flower emerge above the water surface and pollen is carried by wind, male flowers are carried by water currents to female flower at the surface of water. Actual में यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा male flower are carried by water currents to the female flower at the surface of water. Vallisneria के अंदर कुछ इस टाइप से पॉलिनेशन होती है कि जो मेल फ्लावर्स होते हैं वो वाटर करंट्स के थ्रू सरफेस ऑफ वाटर पे आते हैं और वहाँ पर फीमेल फ्लावर होता है वहाँ से उनका होता है, तो वाटर के थ्रू ही होता है ये। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये भी NEET 2019 उड़ीसा स्टेट का है। In which one of the following both autogamy and geitonogamy are prevented? इनमें से कौन सा ऐसा प्लांट है जिसके अंदर ना ऑटोगेमी देखने को मिलती है ना जीटेनोगेमी, केवल जीनोगेमी जो है वो देखने को मिलती है। वीट, पपाया, कैस्टर और मेज। प्योर एनसीईआरटी बेस्ड है, पपाया के अंदर हमें जीनोगेमी देखने को मिलती है। ओके, नेक्स्ट अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। NEET 2018 का क्वेश्चन है, pollen grain can be stored for several year in liquid nitrogen having a temperature of, यानी हमसे लिक्विड नाइट्रोजन का टेम्परेचर पूछा है। Minus one twenty, minus eighty, minus one ninety six या फिर माइनस वन सिक्सटी। हमारा आंसर आ जाएगा minus one ninety six degree Celsius होता है लिक्विड नाइट्रोजन का टेम्परेचर।
ओके, नेक्स्ट हम सेवन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following has proved helpful in preserving pollen as fossil. तो पोलन एज फॉसिल को प्रिजर्व करने में कौन मदद करता है? Pollen kit, cellulosic intine, oil content या फिर स्पोरोपोलेनिन। बहुत ही आसानी से हमारा आंसर आ जाएगा स्पोरोपोलेनिन। स्पोरोपोलेनिन क्या करता है? पोलन को एज ए फॉसिल प्रिजर्व करने में मदद कर सकता है। Winged pollen grain are present in, यानी विंग्ड पोलन ग्रेन किस में मिलेंगे? मस्टर्ड में, साइकस में, मैंगो में या फिर पाइनस के अंदर। एक्चुअली में जो पोलन ग्रेन के अंदर टू लेयर होती है, इंटाइन एंड एक्साइम। जो एक्साइन लेयर होती है वो कुछ इस टाइप की होती है जैसे वहाँ पे विंग्स लगे हों, तो वो हमें दिखाई देता है पाइनस के अंदर। तो पाइनस के अंदर जो पोलन ग्रेन होती है उनको हम विंग्ड पोलन ग्रेन भी बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। Functional megaspore in an angiosperm developed into an, यानी जो एक फंक्शनल मेगास्पोर होता है वो एंजियोस्पर्म के अंदर किस चीज़ में डेवलप हो जाता है? एंडोस्पर्म, एम्ब्रियोसेक, एम्ब्रियो या फिर ओव्यूल के अंदर। तो वहाँ पे जो फंक्शनल मेगास्पोर होता है उसको हम बोलते हैं एम्ब्रियोसेक, तो वो डेवलप होता है आपका एम्ब्रियोसेक के अंदर। ओके, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की। Attractants and rewards are required for, यानी कुछ हमें अट्रैक्ट करना हो या फिर इस किसी को रिक्वायर्ड जो रिवार्ड देना हो वो किस पॉलिनेशन के अंदर देंगे? एंटेमोफिली, हाइड्रोफिली, क्लिस्टोगेमी या फिर एनिमोफिली। जो विंड पॉलिनेशन होती है, जो एयर के द्वारा पॉलिनेशन होती है, उसको हम बोलते हैं एनीमोफिली। क्लिस्टोगेमी क्या होता है? जहाँ पे फ्लावर जो होता है वो बिल्कुल क्लेज क्लोज होता है और कोई भी पॉलिनेटर वहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं होता है। और इसके अलावा हाइड्रोफिली होता है जहाँ पे वाटर के थ्रू जो है वो पॉलिनेशन की जाती है। ओके, तो अब हम बात करते हैं अगर एनिमल्स के द्वारा की जाती है वो होता है एंटेमोफिली। और एंटेमोफिली के अंदर क्या होता है कि अट्रैक्ट्स एंड रिवार्ड्स जो है वो दिए जाते हैं एनिमल्स को। ओके, अब हम चलते हैं question number eleven. Question number eleventh है flowers which have single ovule in the ovary and are packed into inflorescence are usually pollinated by, यानी ऐसा फ्लावर जिसके अंदर केवल सिंगल ओव्यूल है और बहुत सारे इन्फ्लोरेसेंस प्रेजेंट है, वो किस, उसमें पॉलिनेशन कैसे होगी? बीज, विंड, बैट या फिर वाटर के द्वारा। तो वहाँ पर जो पॉलिनेशन होती है वो विंड के द्वारा होती है। तो वहाँ पे जो पॉलिनेशन होती है जहाँ पे सिंगल ओव्यूल और मैनी इन्फ्लोरेसेंस प्रेजेंट होते हैं वो विंड द्वारा पॉलिनेशन होती है। ओके, अब हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की। A dioecious flowering plant prevent both, अगर एक डायोशियस flowering plants है तो वहाँ पे कौन सी चीज़ें नहीं होगी, कौन सी ऐसी पॉलिनेशन है जो प्रिवेंट हो जाएगी। ओके, ऑप्शन है autogamy, geitonogamy, geitonogamy and xenogamy, cleistogamy and xenogamy, autogamy and xenogamy. तो एक्चुअल में डायोशियस flowering plants का मतलब है कि मेल और जो फीमेल आपके प्लांट्स हैं वो अलग अलग प्लांट्स हैं। ओके, तो जो मेल और फीमेल प्लांट्स होंगे वो अलग अलग होंगे, तो वहाँ पर ना तो ऑटोगेमी हो पाएगी ना जिटेनोगेमी आएगी, ये दोनों ही प्रिवेंट हो जाएगी। तो आंसर आ जाएगा option A, in dioecious flowering plant prevent both autogamy and geitonogamy. Okay, जैसे पपाया एक एग्जाम्पल है।
चलिए, in majority of the angiosperm, ज़्यादातर एंजियोस्पर्म के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है? Egg has a filiform apertures, there are numerous antipodal cell, reduction division occur in the megaspore mother cell and a small central cell is present in the embryo sac. ज़्यादातर जो एम्ब्रियो सेक होते हैं, सॉरी जो एंजियोस्पर्म होते हैं, उनके अंदर हमें रिडक्शन डिवीजन देखने को मिलती है, किसके अंदर? मेगास्पोर मदर सेल के अंदर, तभी जाकर जो है वो आपका फंक्शनल मेगास्पोर एम्ब्रियो सेक बनता है। तो यहाँ पे जो बिल्कुल करेक्ट है वो आएगा हमारा option C, reduction division occur in the megaspore. Okay, question number हम 14 देख लेते हैं। Pollination in water hyacinth and water lily is brought about by the agency of, ये हम दोबारा करें, water hyacinth and water lily में पोलिनेशन कैसे होती है? वाटर के द्वारा, इंसेक्ट और विंड, बर्ड्स या फिर बेड्स के द्वारा। तो यहाँ पे एक्चुअल में नाम तो वाटर है, बट यहाँ पे वाटर नहीं होता, यहाँ पे होती है इंसेक्ट और विंड के द्वारा। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम 15 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, NEET 2016 फेज 2 का। The ovule of an angiosperm is technically equivalent to, यानी जो एक ओव्यूल होता है वो टेक्निकली किसके इक्विवेलेंट होता है? Megasporangium, megasporophyll, megaspore mother cell या फिर मेगास्पोर ओनली। तो यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा मेगास्पोरेंजियम। मेगास्पोरेंजियम के इक्विवेलेंट होता है हमारा ओव्यूल। ओके, अब हम देख लेते हैं question number 16, which one of the following statement is not true. हमसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है। Pollen grain of many species को serve allergy, stored pollen in liquid nitrogen can be used in the crop breeding program, tapetum help in the dehiscence of anther and exine of pollen grain is made up of sporopollenin. हमसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है। तो यहाँ पे जो टेपेटम लेयर होती है वो नरिशमेंट प्रोवाइड करती है, और जो आउटर थ्री लेयर होती है, जो आपकी मिडल लेयर होती है और उससे बाहर वाली जो भी लेयर होती है वो सब कुछ मदद करती है डेहिसेंस में, जबकि टेपेटम केवल नरिशमेंट में मदद करती है, डेहिसेंस में मदद नहीं करती है। तो यहाँ पर ये इनकरेक्ट लिखा गया है, तो इसलिए आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, अब हम चलते हैं question number seventeen. Seventeen question number जो है वो भी NEET 2016 फेज 1 का है। Which of the following statement is not correct, यहाँ पे भी हमसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट वापस से पूछी गई है। Pollen germination and pollen tube growth are regulated by chemical components of pollen interacted with those of the pistil. Some reptile have also been reported as the pollinator in some plant species. Pollen grain of many species can germinate on the stigma of a flower, but only one pollen tube of the same species grow into the style. And option D दिया गया है, insect that consume pollen or nectar without bringing about pollination are called pollen nectar robbers. Actual में हमसे इनकरेक्ट पूछा गया है। तो जो pollen grain of many species can germinate, जी नहीं, अलग अलग स्पीसीज जर्मिनेट भी नहीं करती है, केवल सेम स्पीसीज जो होती है वही जर्मिनेट करती है स्टिग्मा के ऊपर। ओके, और उसमें से बहुत सारी पोलन ट्यूब जो होती है वो सेम स्पीसीज की ग्रो करती है, पोलन ट्यूब बहुत सारे हो सकती है। तो हमारा आंसर आएगा ऑप्शन सी, क्योंकि यहाँ पे ये बिल्कुल इनकरेक्ट लिखा गया है और हमसे इनकरेक्ट ही पूछा गया है।
ओके, क्वेश्चन नंबर 8 देख लेते हैं। The proximal end of the filament of stamen is attach to the, यानी जो फिलामेंट का प्रोक्सिमल एंड होता है वो कहाँ पे अटैच होता है? प्लासेंटा, थैलेमस और पेटल, एंथर या फिर कनेक्टिव। तो जो प्रोक्सिमल होता है वो थैलेमस और पेटल से अटैच होता है, टर्मिनल जो होता है वो एंथर से अटैच होता है with the help of connective. Okay, तो हमारा प्रोक्सिमल एंड पूछा गया तो वो अटैच होता है थैलेमस और पेटल के साथ में। ओके, क्वेश्चन नंबर 19 है, filiform apparatus is the characteristic feature of, यानी फिलीफॉर्म जो अपरेचस है वो किसका करेक्टरिस्टिक फीचर है? Aleurone layer, synergid, generative cell या फिर न्यूक्लियर एम्ब्रियो। तो जो फिलीफॉर्म अपरेचस होता है वो बिल्कुल सिनर्गिड के पास में होता है, जो कि आपकी पोलन ट्यूब जो होता है उसको गाइड करता है एंट्री के लिए। तो हमारा आंसर आएगा ऑप्शन बी, सिनर्गिड का करेक्टरिस्टिक फीचर है। क्वेश्चन नंबर 20 देख लेते हैं, neet 2015 का है। In angiosperm microsporogenesis and megasporogenesis, microsporogenesis और मेगास्पोरोजेनेसिस दोनों के अंदर क्या होता है? Involve meiosis, occur in ovule, occur in anther, form gamete without further division. तो एक्चुअल में इन दोनों के अंदर होता है मियोसिस, तो यहाँ पे आएगा आपका answer involve meiosis. Okay, next हम क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं। Male gametophyte in angiosperm produce, जो मेल गेमेटोफाइट होता है एंजियोस्पर्म के अंदर वो क्या प्रोड्यूस करेगा? Single sperm and two vegetative cell, three sperm, two sperm and a vegetative cell, single sperm and a vegetative cell. तो एक्चुअल में जो हमारा मेल गेमेटोफाइट होता है वहाँ पर two sperm and vegetative cell बनता है, एक जनरेटिव सेल होता है। ओके, और जनरेटिव सेल में डिवाइड होके जो वो टू स्पर्म बन जाते हैं और एक वेजिटेटिव सेल रहता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर हमारा 22 है, which of the following are the important floral reward to the एलिमेनर pollinators. जो एलिमेनर एनिमल पॉलिनेटर्स होते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट फ्लोरल रिवार्ड्स कौन से होते हैं? Floral fragrance and calcium crystal, protein pellicle and stigmatic exudate, colour and large size of the flower या फिर नेक्टर एंड पोलन ग्रेन। तो एक्चुअल में जो रिवॉर्ड होते हैं वो होता है वहाँ पे present nectar and pollen grain जो होता है वो रिवॉर्ड होता है एनिमल पॉलिनेटर के लिए। तो हमारा आंसर आ जाएगा option D. Okay, question number 23 देख लेते हैं, ये 2015 जो एग्जाम कैंसिल हुआ। Which one of the following may require pollinators but is genetically similar to autogamy. बिल्कुल ऑटोगेमी जैसी सेम होती है बट वहाँ पर पोलिनेटर की रिक्वायरमेंट हो सकती है, ऐसा कौन सा है? एपोगेमी, क्लिस्टोगेमी, जीटेनोगेमी या फिर जीनोगेमी। तो एक्चुअल में जीटेनोगेमी के अंदर जो है वो प्लांट तो सेम रहता है बट फ्लावर जो होते हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं। मान लीजिए ए फ्लावर यहाँ पे है, बी है, बट प्लांट सेम है, तो जेनेटिकली बिल्कुल सेम है जैसी ऑटोगेमी के अंदर होती है वो होती है हमारी जीटेनोगेमी। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24, ये भी 2015 में है, आया हुआ क्वेश्चन है। Which one of the following statement is not true, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट नॉट ट्रू है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। ऑप्शन दिए गए ना, flower pollinated by flies and bats secrete foul odour to attract them, honey is made by bees by digesting pollen collected from flowers, pollen grain are rich in nutrients and they are used in the form of tablet and serum, pollen grain of some plants cause serve allergy and bronchial affliction in some people.
हमसे नॉट ट्रू पूछा गया। जो ऑप्शन डी है ये बिल्कुल करेक्ट लिखा गया है, सी भी बिल्कुल करेक्ट लिखा गया है। Honey is made by bees by digesting pollen collected from flower. तो जो पोलन होता है उसको कंप्लीटली डाइजेस्ट नहीं किया जाता है, उसको इनकम्प्लीट डाइजेस्ट किया जाता है, वहाँ पे एंजाइम को जो वो ब्रेक डाउन किया जाता है और फिर जो है वहाँ से वाटर को इवेपोरेट करके फिर हनी जो है उसका फॉर्मेशन किया जाता है। तो कंप्लीटली पोलन ग्रेन जो उसको डाइजेस्ट नहीं किया जाता है। तो ये जो लिखी हुई है ये बिल्कुल इनकरेक्ट स्टेटमेंट लिखी हुई है, तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं the hilum is a scar on the, यानी जो हाइलम है वो कहाँ पर प्रेजेंट होगा? Fruit where style are present, seed where micropylar was present, seed where funicle was attached, या फिर fruit where it was attached to the pedicle. Actual में जो हाइलम मिलेगा वो सबसे पहले तो हमें सीड में मिलेगा, फ्रूट में नहीं मिलेगा। और वो जो हाइलम जो पोर्शन होता है वहाँ पर जो है वो फ्यूनिकल अटैच जहाँ पर था पहले से, उसको हम बोलेंगे हाइलम पोर्शन। तो हमारा आंसर आ जाएगा option C, seed where funicle was attach is called hilum. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। The transmission tissue is a characteristic feature of, transmission tissue जो किसका करेक्टरिस्टिक फीचर है? Dry stigma, wet stigma, hollow style या फिर सॉलिड स्टाइल। तो एक्चुअल में जो स्टाइल होती है वो टू टाइप की हो सकती है, आपकी होलो और सॉलिड स्टाइल होती है। ओके, अब जो आपकी होलो स्टाइल होती है वहाँ पर जो है वो ग्लैंडुलर सेल्स प्रेजेंट होती हैं साइड के अंदर। ओके, बट जो आपकी सॉलिड स्टाइल होती है उसके अंदर हमें मिलते हैं ट्रांसमिशन टिश्यू। तो हमारा आंसर आ जाएगा सॉलिड स्टाइल। सॉलिड स्टाइल के अंदर हमें क्या मिलेंगे? ट्रांसमिशन टिश्यू देखने को मिलेंगे। ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हमारा 27 है, 2014, AIPMT 2014 का क्वेश्चन है। जिटेनोगेमी इन्वॉल्व्स, यानी जिटेनोगेमी के अंदर क्या होता है? ऑप्शन है fertilization of a flower by the pollen from another flower of the same plant. Option B है fertilization of a flower by the pollen from the same flower. Option C है fertilization of a flower by the pollen from a flower of the another plant in the same population. Option D है fertilization of a flower by the pollen from a flower of another plant belonging to a distant population. Geitonogamy के अंदर क्या होता है कि प्लांट सेम रहता है बट फ्लावर अलग अलग हो जाते हैं। तो fertilization of a flower by the pollen from the another flower of the same plant जो होता है उसके अंदर हमें जिटेनोगेमी देखने को मिलती है। तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 में। Pollen tablets are available in the market for, जो पोलन टेबलेट्स होती है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल होती है किस लिए? In vitro fertilization, breeding program, supplementing food या फिर एक्स सीटू कंजर्वेशन के लिए। सिंपल सा है, पोलन टेबलेट को हम एज ए सप्लीमेंटिंग फूड भी यूज़ करते हैं तो इसीलिए वो मार्केट में अवेलेबल होती है। आंसर आ जाएगा option C. Okay, question number हमारा ट्वेंटी नाइन्थ है, function of the filiform apparatus is, जो सिनर्गिड का जो करेक्टरिस्टिक फीचर था फिलीफॉर्म अपरेचस, तो वो फिलीफॉर्म अपरेचस का फंक्शन क्या है? Recognise the suitable pollen at stigma, stimulate division of generative cell, produce nectar या फिर guide the entry of pollen tube. तो एक्चुअल में जो फिलीफॉर्म अपरेचस होता है उसका फंक्शन क्या होता है? Guide the entry of pollen tube जो होता है उसको गाइड करता है कि किधर उसको जाना है एक ही सेल की तरफ से। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी।
क्वेश्चन नंबर 13 है advantage of the cleistogamy is, यानी क्लिस्टोगेमी का क्या एडवांटेज हो सकता है? No dependence on pollinator, vivipary, higher genetic variability, more vigorous offspring. तो यहाँ पर सबसे मेन जो एडवांटेज होता है क्लिस्टोगेमी का वो होता है कि यहाँ पर पोलिनेटर के ऊपर डिपेंडेंस नहीं रहती है। क्यों? क्योंकि फ्लावर पूरी तरह से क्लोज होता है। तो आंसर आ जाएगा option A, NEET 2013। Okay, next हमारा क्वेश्चन है 13 number 1, megasporangium is equivalent to. Megasporangium किसके इक्विवेलेंट होता है? Nucellus, ovule, embryo sac and fruit. बिल्कुल इसका उल्टा पहले भी पूछ चुके हैं कि ओव्यूल किसके इक्विवेलेंट होता है, मेगास्पोरेंजियम। आंसर आ जाएगा ओव्यूल। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं 32 नंबर क्वेश्चन है, which one of the following statement is correct. हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है यहाँ पर। Endothecium produce the microspore, tapetum nourishes the developing pollen, hard outer layer of pollen is called intine and sporogenous tissue is haploid. Sporogenous tissue जो होता है वो डिप्लॉइड होता है, हार्ड आउटर लेयर जो होती है वो एक्साइन होती है, इंटाइन नहीं होती। टेपेटम जो होता है वो नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, ये बिल्कुल करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 33, animal vectors are required for the pollination in, यानी एनिमल वेक्टर जो है वो किसके अंदर रिक्वायर्ड होते हैं पोलिनेशन करवाने के लिए? वेलिस्नेरिया, मलबेरी, कुकुम्बर या फिर मेज। ओके, तो यहाँ पे जो मलबेरी एंड मेज है इनके अंदर हमें देखने को मिलती है विंड पोलिनेशन। ओके, और वेलिस्नेरिया के हमें देखने को मिलती है वाटर पोलिनेशन। तो हमें एनिमल्स पूछा गया जो क्या आएगा हमारा कुकुम्बर, कुकुम्बर के अंदर एनिमल वेक्टर्स होते हैं पोलिनेशन के लिए। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 34 देख लेते हैं कर्नाटका स्टेट के लिए। Megaspore are produced from the megaspore mother cell after, यानी मेगास्पोर जो है वो मेगास्पोर मदर सेल से प्रोड्यूस होते हैं, कब होती हैं? After mitotic division, after formation of the thick wall, after de differentiation या फिर आफ्टर मियोटिक डिवीजन। तो मेगास्पोर मदर सेल के अंदर मियोटिक डिवीजन होती है, मेगास्पोर बनते हैं, आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम 35 क्वेश्चन नंबर देख रहे हैं, ये भी NEET 2013 में कर्नाटका स्टेट के लिए आया था। Which one of the following statement is correct, यहाँ पर वापस हमें बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। Okay, cleistogamous flower are always autogamous, xenogamy occurs only by the wind pollination, cleistogamous sorry chasmogamous flower do not open at end and geitonogamy involve the pollen and stigma of the flower of different plants. Okay, सबसे पहले हमसे करेक्ट पूछी गई है, जीटोनोगेमी जो होती है वो सेम प्लांट होती है, डिफरेंट प्लांट्स नहीं होते, फ्लावर डिफरेंट होते हैं। चेजमोगेमस जो होते हैं वो फ्लावर ओपन होते हैं। ओके, जीनोगेमी जो होती है वो केवल विंड के द्वारा नहीं होती है, वो अलग अलग टाइप से भी हो सकती है, विंड से हो सकती है, वाटर से हो सकती है, एनिमल से हो सकती है। क्लिस्टोगेमस जो होते हैं वो ऑलवेज ऑटोगेमस होते हैं, तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा option A. Okay, question number 36 देख लेते हैं। Which of the following statement is correct, वापिस से पूछा गया कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है।
फर्स्ट स्टेटमेंट है sporopollenin can be degraded by enzymes, sporopollenin is made up of inorganic material, sporopollenin can withstand high temperature as well as strong acid and alkalis, sporopollenin can withstand high temperature but not strong acid. सबसे पहले देख लेते हैं sporopollenin can be degraded by enzymes, not degraded by enzymes आना था। Sporopollenin is made up of inorganic, not organic material से बनती है, not inorganic. Sporopollenin can withstand high temperature as well as strong acid and alkali, yes ये बिल्कुल करेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं question number 37, both autogamy and geitonogamy are prevented in. Autogamy और जिटेनोगेमी किस में प्रिवेंट हो सकती है? डायोशियस प्लांट के अंदर हो सकती है, पपाया, कुकुम्बर, कैस्टर या फिर मेज के अंदर। आंसर आ जाएगा पपाया। पपाया के अंदर बोथ ऑटोगेमी एंड जिटेनोगेमी जो प्रिवेंट हो जाती है। ओके, क्वेश्चन नंबर 38 देख लेते हैं। An organic substance that can withstand environmental extreme and can not be degraded by any enzyme is cuticle, sporopollenin, lignin या फिर सेलुलोज। तो वो आएगा हमारा स्पोरोपोलेनिन जो कि आउटर लेयर होती है पोलन ग्रेन की। क्वेश्चन नंबर 13 है, even in the absence of pollinating agents seed setting is assured in, यानी अगर वहां पर पोलिनेटिंग एजेंट्स नहीं होंगे तब भी किसके अंदर सीड लग सकते हैं? कोमेलिना, जूस्टेरा, सेल्विया या फिर फिग। तो यहाँ पर जो कोमेलिना होता है वो क्या होता है हमारा प्लांट है, वो क्लिस्टोगेमस प्लांट होता है, यानी जो फ्लावर क्लोज रहता है उसके अंदर जो है वो पोलिनेटिंग एजेंट्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो आंसर आ जाएगा option A. Okay, question number अब हम देख लेते हैं 40। तो यहाँ पर हमारे सामने है क्वेश्चन नंबर 14 जो कि आया हुआ है हमारा AIPMT 2012 मेंस के अंदर। What is the function of germ pore? Germ pore का फंक्शन बताना है। Emergence of radicle, absorption of water for seed germination, initiation of pollen tube and release of the male gamete. तो जर्म पोर जो होता है वहाँ से पोलन ट्यूब का इनिशिएशन होता है, वहाँ से बननी स्टार्ट होती है, तो आंसर आ जाएगा option C. Okay, next question देख लेते हैं question number 41। Plants with ovaries having only one or a few ovules are generally pollinated by, यानी वो प्लांट्स जहाँ पे ओवरीज के अंदर या तो सिंगल ओव्यूल है या फिर वन या टू बहुत ही कम ओव्यूल्स है, तो वहाँ पर कैसे पोलिनेटेड होते हैं वो? बीज, बटरफ्लाइज, बर्ड्स या फिर विंड के द्वारा। तो यहाँ पे देखिए जहाँ पे बहुत ही कम आपके ओव्यूल्स देखने को मिलती हैं, सिंगल वन या टू अप्रोक्सीमेटली, तो वहाँ पे जो पोलिनेशन होता है वो विंड के थ्रू होता है, तो आंसर आ जाएगा option D. Okay, question number 42 देख लेते हैं। Filiform apparatus is a characteristic feature of, तो हम हमारा ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, सस्पेंसर, एग, सिनर्गिड या फिर जाइगोट, तो आंसर आ जाएगा सिनर्गिड। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 43 है, which one of the following pollination is autogamous. किसके अंदर पोलिनेशन ऑटोगेमस होती है? जीटेनोगेमी, जीनोगेमी, चेस्मोगेमी या फिर क्लिस्टोगेमी। बहुत आसानी से आंसर आ जाएगा हमारा cleistogamy. Okay, question number 44 है, wind pollination is common in. Wind pollination सबसे ज़्यादा किस में मिलती है? लेग्यूम्स में, लिलीज में, ग्रासेस या फिर ऑर्किड्स में। तो ग्रासेस के अंदर जो होती है वो विंड पोलिनेशन बहुत ही कॉमन होती है। ओके, क्वेश्चन नंबर हम 45 देख लेते हैं। In angiosperm functional megaspore developed into, functional megaspore किस में डेवलप्ड होता है? एम्ब्रियोसेक, ओव्यूल, एंडोस्पर्म या फिर पोलन सेक। आंसर बहुत ही आसानी से आ जाएगा एम्ब्रियोसेक, पहले भी हम कर चुके हैं इस टाइप का क्वेश्चन।
ओके, 46 नंबर क्वेश्चन है, transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the another flower of the same plant is called. यानी फ्लावर डिफरेंट है बट प्लांट सेम है, तो उसमें हम क्या बोलेंगे उस पॉलिनेशन को? जीनोगेमी, जीटेनोगेमी, कैरियोगेमी या फिर ऑटोगेमी। तो हमारा बहुत ही आसानी से आंसर आ जाएगा, उसको हम बोलते हैं जीटेनोगेमी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 47 देख रहे हैं AIPMT 2010 का। विंड पॉलिनेटेड फ्लावर आर, जो विंड के द्वारा पॉलिनेटेड किया जाता है वो फ्लावर कैसे होते हैं? Small brightly coloured producing large number of pollen grain, small producing large number of dry pollen grain, large producing abundant nectar and pollen, small producing nectar and dry pollen. तो जो विंड में होते हैं वहाँ पे पहली बात तो कलर की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है, इसके अलावा वहाँ पे नेक्टर की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो सिंपल सा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी कि वहाँ पे जो फ्लावर होते हैं वो स्मॉल होते हैं और producing large number of dry pollen grains जो होते हैं वो प्रोड्यूस किए जाते हैं ताकि एयर के अंदर वो आसानी से एक जगह से दूसरी जगह जा पाए। ओके, क्वेश्चन नंबर 48 के अंदर जो है वो डायग्राम दिया हुआ है, examine figure N to D given below and select the right option A to D which of the all four structure. तो हमसे स्ट्रक्चर पूछा ये ए बी सी और डी। तो एक्चुअल में यहाँ पे ए जो है वो किसका दिया हुआ है, वाटर हाइसिंथ यानी आपका ऑफसेट दिया हुआ है। ओके, यहाँ पर ये जो दिया हुआ है वो एक्चुअल में यहाँ पे आर्चिगोनियोफोर दिया हुआ है अगर हम ध्यान से देखें, बट यहाँ पर जो ऑप्शन है वहाँ पे एंथ्रीडियोफोर आएगा। यहाँ पर जो सी है वो हमारे एंटीपोडल सेल दिए गए हैं और ये जो आपका डी है ये कारा वाला डायग्राम है, प्योर एनसीईआरटी के डायग्राम है सभी। ये आपका कारा का जो डायग्राम है, ओके, और यहाँ पे अपर वाला जो होता है वो ऊगोनियम होता है, ये एंथ्रीडियम होता है। तो अब हमारे जो ऑप्शन दिए उनमें देख लेते हैं। सबसे पहले ए वाला जो था वो हमारा ऑफसेट था, बी हमारे जो वो आर्चिगोनियोफोर आना चाहिए वहाँ पे, बट एंथ्रीडियोफोर यहाँ पे ऑप्शन मिला है, सी एंटीपोडल और फिर ऊगोनियम। तो हमारे यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, जो कि हमारा मेंस 2010 का क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 49, which one of the following pair of plant structure has haploid number of chromosome, यानी कौन से प्लांट स्ट्रक्चर के अंदर केवल हमें हैप्लोइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम ही देखने को मिलेंगे। ऑप्शन दिया हुआ है nucellus and antipodal cell, egg nucleus and secondary nucleus, megaspore mother cell and antipodal cell, egg cell and antipodal cell. Nucellus diploid होता है, secondary nucleus diploid, megaspore mother cell जो होता है वो डिप्लॉइड होता है। तो हमारा आंसर आ जाएगा egg cell and antipodal cell जो होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं। ओके, तो वहाँ पर हमें हैप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम ही देखने को मिलेंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर 50 देख लेते हैं, what does the filiform apparatus do at the entrance of the ovule. तो यहाँ पर फिलीफॉर्म अपरेचस क्या करते हैं? It bring about opening of the pollen tube, it guide the pollen tube from a synergid to egg, it helps in the entry of pollen tube into a synergid, और it prevent entry of more than one pollen tube into the embryo sac. Actually में जो आपका फिलीफॉर्म अपरेचस होता है वो क्या करता है, गाइड्स करता है पोलन ट्यूब को फ्रॉम सिनर्गिड टू एग की तरफ। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं question number 51, unisexuality of the flower prevent. अगर फ्लावर जो वो यूनिसेक्सुअल है तो वहाँ पे कौन सी चीज़ प्रिवेंट हो जाती है? Geitonogamy but not xenogamy, autogamy and geitonogamy, autogamy but not geitonogamy, both geitonogamy and xenogamy.
तो अगर फ्लावर जो है वो यूनिसेक्सुअल है, बट इन्होंने ये नहीं बोला है कि वो मोनोशियस है या डायोसियस है, तो यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि सेम प्लांट हो, यहाँ पर एक जगह आपका क्या है मेल फ्लावर हो और दूसरी जगह आपका फ्लावर जो है वो फीमेल हो सकता है। तो यहाँ पे फ्लावर तो हो सकते हैं यूनिसेक्सुअल, एक फ्लावर वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो फ्लावर तो आपके यूनिसेक्सुअल हो सकते हैं, तो वहाँ पे जीटोनोगेमी तो हो सकती है। ओके, जीटेनोगेमी हो सकती है जी, और जीनोगेमी कभी प्रिवेंट होगी नहीं। ओके, यहाँ पर तो जीटोनोगेमी भी प्रिवेंट नहीं हो सकती, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे जीटोनोगेमी नहीं हो सकती, जीटोनोगेमी भी हो सकती है। ऑटोगेमी आप कह सकते हो कि बिल्कुल प्रिवेंट होगी, ओके, जीटोनोगेमी प्रिवेंट नहीं होगी, ऑटोगेमी हो सकती है बट जीटोनोगेमी प्रिवेंट नहीं होगी। यानी सिंपल सा है, यहाँ पर केवल और केवल ऑटोगेमी प्रिवेंट होती है, बाकी जीटोनोगेमी और जीनोगेमी दोनों चीज़ें हो सकती है अगर वो यूनिसेक्सुअल फ्लावर है तो, क्योंकि हो सकता है कि वो सेम प्लांट पे ही अलग अलग जगह हो। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं question number 52, which one of the following is resistance to enzyme action. Enzyme action में कौन सा रेजिस्टेंस होता है? Pollen exine, leaf cuticle, cork या फिर वुड फाइबर। तो जो पोलन एक्साइन होती है जो कि स्पोरोपोलेनिन से बनती है वो रेजिस्टेंस होती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं question number 53, male gametes in angiosperm are formed by the division of. जो मेल गैमेट्स होते हैं एंजियोस्पर्म के अंदर वो किसके डिवीजन पे बनते हैं? Generative cell, vegetative cell, microspore mother cell या फिर माइक्रोस्पोर। ओके, तो जो मेल गैमेट्स होते हैं एक्चुअल में जब डिवीजन होती है तो टू टाइप के सेल बनते हैं, generative cell and vegetative cell. फिर जो आपका जनरेटिव सेल है उसके अंदर डिवीजन होती है और मेल गैमेट बनते हैं, तो हमारे यहाँ पे आंसर आएगा ऑप्शन ए। अब बहुत बच्चे कहेंगे माइक्रोस्पोर मदर सेल क्यों नहीं आया, आ सकता है बट ज़्यादा जो मोर एफिशिएंट आंसर है वो जनरेटिव सेल है। ओके, क्वेश्चन नंबर 54 है, which one of the following is surrounded by a callose wall. Callose wall किसके बाहर होती है? मेल गैमेट के, एग के, पोलन ग्रेन या फिर माइक्रोस्पोर मदर सेल। तो जो माइक्रोस्पोर मदर सेल होता है उसके बाहर जो वॉल होती है उसको हम बोलते हैं कैलोज वॉल। ओके, नेक्स्ट हमसे क्वेश्चन पूछा गया the arrangement of the nuclei in a normal embryo sac in a dicot plant. तो एक्चुअल में जो अरेंजमेंट होता है वो 3 एंटीपोडल में होता है, 2 पोलर न्यूक्लियाई होती है, 2 सिनर्गिड के पास होती है और एक एग के पास होती है, तो 3 होती है। तो 3 2 3 वाला जो ऑप्शन आना चाहिए, तो आंसर हमारा ऑप्शन सी। ये क्वेश्चन देखने से पहले एक बार हम टाइप्स ऑफ ओव्यूल को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो यहाँ पे टोटल 6 डिफरेंट टाइप के ओव्यूल्स कॉमनली मिल सकते हैं। इस टाइप का जो ओव्यूल होते हैं जहाँ पे ऐसी शेप होती है उसको हम बोलते हैं ऑर्थोट्रोपस। जो मोस्ट ऑफ द कॉमन जो ओव्यूल की शेप मिलती है, जो टाइप्स ऑफ ओव्यूल मिलता है जो कि हमारे ncert के अंदर भी दिया है, वो हमारा होता है एनाट्रोपस। इस टाइप की जो शेप होती है एम्फीट्रोपस, जहाँ पे आप एम्ब्रियो सेक देखते हो इसको बोलते हैं हॉर्स शू शेप्ड, इसको बोलते हैं कैफिलोट्रोफस, इसको बोलते हैं हेमीट्रोफस। और इस टाइप का जो ओव्यूल होता है जहाँ पर हमारे जो फ्यूनिकल वो पूरा ऐसे सर्कल में घूमकर और फिर यहाँ पर आता है, तो इसको बोलते हैं सर्सिनोट्रोपस। तो ये 6 टाइप के मेनली जो टाइप ऑफ ओव्यूल हो सकते हैं। चलिए अब क्वेश्चन देख लेते हैं आगे। 56 है, which one of the following represent a ovule where the embryo sac become horseshoe shaped and the funicles and micropyle are close to each other. तो इसको हम क्या बोलेंगे? एम्फीट्रोपस, सर्सिनोट्रोपस, एट्रोपस या फिर एनाट्रोपस। तो इस टाइप का जो ओव्यूल होता है उसको हम बोलते हैं एम्फीट्रोफस।
ओके, नेक्स्ट हम 57 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। An ovule which become curved so that the nucellus and embryo sac lie at the right angle to the funicle is called. अगर वहाँ पे राइट एंगल पे है एम्ब्रियो सेक न्यूसिलस तो यहाँ पर उस चीज़ को हम क्या बोलेंगे, हेम्पीट्रोफस, कैम्फिलोट्रोफस, एनाट्रोपस या फिर ऑर्थोट्रोपस। तो यहाँ पर इस चीज़ को हम बोलते हैं हेमीट्रोफस। इस टाइप के शेप को क्या बोलेंगे हम, हेमीट्रोफस बोलेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58 है, anthesis is a phenomenon which refers to. Anthesis जो एक फिनोमिना होता है वो क्या रेफर करता है, reception of the pollen by stigma, formation of pollen, development of anther या फिर opening of the flower bud. जब एक फ्लावर बड जो ओपन होती है तो उस चीज़ को हम बोलते हैं एंथेसिस। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा option D, opening of the flower bud. Okay, question number 59 देख लेते हैं। In a flowering plant archesporium gives rise to. जो आर्चियोस्पोरियम होती है flowering plants के अंदर उससे क्या चीज़ बनती है, ये हमारा 2003 का है AIPMT। Only the wall of the sporangium, both wall and the sporogenous cell, wall and the tapetum या फिर only tapetum and sporogenous cell. तो हमें बताना है कि यहाँ पे किस चीज़ का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर both wall and the sporogenous cells जो होते हैं उनसे फॉर्मेशन होता है आर्चियोस्पोरम के अंदर। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 60 देख लेते हैं। In angiosperm all the four microspore of tetrad are covered by a layer which is formed by. जो सभी माइक्रोस्पोर होते हैं टेट्राड के अंदर वहाँ पर जो वो कवर होते हैं किस लेयर से होते हैं, पेक्टोसेलुलोज, कैलोज, सेलुलोज या फिर आपका स्पोरोपोलेनिन। तो यहाँ पर जो लेयर होती है उसको हम बोलते हैं पेक्टोसेलुलोज। पेक्टोसेलुलोज से वो कवर होते हैं सभी माइक्रोस्पोर आपके टेट्राड। ओके, क्वेश्चन नंबर 61 देख लेते हैं, 2002 का है। What is the direction of micropylar in anatropous ovule. जो एनाट्रोपस ओव्यूल होता है उसकी माइक्रोपाइलर जो होता है उसकी डायरेक्शन किस साइड होती है, अपवर्ड, डाउनवर्ड, राइट या फिर लेफ्ट। एनाट्रोपस जो कि मोनली मिलता है तो वहाँ पर जो उसकी डायरेक्शन होती है माइक्रोपाइल की वो डाउनवर्ड होती है। तो आंसर आ जाएगा option B. Okay, question number हम देख लेते हैं 62। 62 क्वेश्चन नंबर है, in grasses what happen in microspore mother cell for the formation of mature pollen grain. अगर ग्रासेस के अंदर हमें बताना है कि माइक्रोस्पोर मदर सेल के अंदर क्या होता है और कैसे जो मैच्योर पोलन ग्रेन बनता है। 1 meiotic and 2 mitotic division, 1 meiotic and 1 mitotic division, 1 meiotic division या फिर 1 माइटोटिक डिवीजन। तो हमें यहाँ पे बताना है कि क्या होता है। तो एक्चुअल में एक मियोटिक डिवीजन होती है ग्रासेस के अंदर, केवल एक सिंगल मियोटिक डिवीजन होगी एंड देन जो है वो आपका जनरेटिव सेल जो होगा वो आपका दो मेल गेमेट बनाएगा, तो 1 माइटोटिक डिवीजन होगी। आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ग्रासेस जो होती है उसका याद रखना है, मोनोकोट के अंदर बात की गई है। ओके, क्वेश्चन नंबर 63 है, anemophily type of pollination is found in. जो हमारी एनीमोफिली है वो किसमें मिलेगी, आपकी साल्विया में, बॉटल ब्रश में, वेलिस्नेरिया या फिर कोकोनट के अंदर। तो एक्चुअली में जो एनीमोफिली होती है, जो विंड पॉलिनेशन होती है वो मिलेगी आपको कोकोनट के अंदर। तो आंसर आ जाएगा option D.
ओके, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सिक्सटी फोर्थ की। एट न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियोसेक इज, जो कि एट न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियोसेक होता है वो क्या हो सकता है? Only monosporic, only bisporic, only tetrasporic या फिर एनी ऑफ दीज। तो एक्चुअल में चाहे वो आपका मोनोस्पोरिक भी हो सकता है, ओके, बाइस्पोरिक भी हो सकते हैं और आपके टेट्रास्पोरिक भी हो सकते हैं। ये सभी आपके क्या बनाते हैं, एट न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियोसेक बनाते हैं। तो आंसर आ जाएगा एनी ऑफ दिस, इनमें से कुछ भी हो सकता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 65 है, if there are 4 cell in anther what will the number of pollen grain. अगर एंथर के अंदर टोटल 4 सेल हैं तो पोलन ग्रेन कितने बनेंगे, 16, 12, 8 या फिर 4। तो एक्चुअल में जो एक डिप्लॉइड सेल होता है उसके अंदर मियोटिक डिवीजन होगी और टोटल जो है एक सेल कितने बनाएगा, 4 पोलन ग्रेन बनाएगा। तो यहाँ पे हमसे 4 से पूछा गया तो 4 को मल्टीप्लाई कर देते हैं 4 से, तो हमारा आंसर आ जाएगा 16। तो टोटल कितने पोलन ग्रेन बनेंगे, 16 बनेंगे, बिकॉज 1 जो है उससे 4 पोलन ग्रेन बनते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 66 है, the anthesis is a phenomena which refers to. Anthesis अभी पढ़ा था हमने, the development of anther, opening of flower bud, stigma या फिर ऑल ऑफ दिस। तो opening of the flower bud को हम बोलते हैं एंथियसिस। क्वेश्चन नंबर 67 देख लेते हैं, in an angiosperm how many microspore mother cell are required to produce 100 pollen grain. Microspore mother cell में कितनी आपकी डिवीजन होगी तो वहां पर 100 पोलन ग्रेन बन जाएगा। अब वन सेल जो होता है वो 4 बनाता है, तो 100 जो है उसको डिवाइड कर लेते हैं 4 से, तो 25 अगर डिवीजन होगी तो हमारे पास 100 पोलन ग्रेन मिल जाएंगे। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी 25। ओके, क्वेश्चन नंबर हम 68 देख रहे हैं, When pollen of a flower is transferred to the stigma of another flower of the same plant, the pollination is referred to as. यानी जो आपका प्लांट है वो सेम है बट फ्लावर अदर है, तो वहाँ पे उस पोलिनेशन को क्या बोलेंगे, ऑटोगेमी, जिटेनोगेमी, जीनोगेमी, एलोगेमी। आंसर आ जाएगा जिटेनोगेमी। ओके, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं question number 69, embryo sac represent. Embryo sac जो होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, मेगास्पोर, मेगा गेमेटोफाइट या फिर मेगास्पोरोफिल या फिर आपका मेगा गेमीट। तो बहुत ही आसानी से आंसर आ जाएगा, उसको हम बोलेंगे मेगा गेमेटोफाइट यानी आपका female gametophyte. Okay, question number 70 जो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Number of meiotic division required to produce 200 और 400 सीड्स ऑफ पी वुड बी। सिंपल समझो, इन्होंने पूछा है सीड। सीड कब होता है, जब आपका मेल गेमेट और फीमेल गेमेट जब फर्टिलाइज करते हैं तब जाकर जो है वो वहां पर बनता है सीड। तो एक्चुअल में अगर हमें 200, कितने 200 अगर हमें फीमेल गेमेट बनाने हैं तो हमें 200 ही आपको मियोटिक डिवीजन करने पड़ेगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो है 1 सेल से 4 बनते हैं बट 3 डीजनरेट हो जाते हैं, केवल 1 जो होता है वो फीमेल गेमेट बनता है, फंक्शनल फीमेल गेमेट बनता है, एम्ब्रियोसेक बनता है।
ओके, तो इसका मतलब है 200 तो मियोटिक डिवीजन हमें केवल फीमेल को प्रोड्यूस करने में लग जाएगी। ओके, अब हमें जो है 200 के लिए 200 ही क्या लगेंगे, पोलन ग्रेन लगेंगे, यानी मेल गैमेट लगेंगे। तो एक जो हमारा सेल होता है उससे कितने पोलन ग्रेन बनते हैं, 100, एक से 4 बनते हैं। तो अगर हमें 200 पोलन ग्रेन बनाने हैं तो हम इसको 4 से डिवाइड कर लेंगे, दैट इज़ 50। तो हमारा टोटल आएगा 250। यानी हमें अगर 100 सीड बनाने हैं तो वहाँ पर हमें डिवीज़न करनी पड़ेगी 250। ओके, और वहीं पे अगर हमें 400 करने हैं तो वहाँ पे डिवीज़न करनी पड़ेगी 500। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। फर्स्ट 200 के बनाने के लिए टोटल 250 डिवीज़न होगी और 400 के लिए 500 डिवीज़न होगी। ये हमारा 1993 में क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, क्वेश्चन नंबर 71 देख लेते हैं। Ovule is straight with funicle, embryo sac, chalazal and micropyle lying on the one straight line. एक बिल्कुल स्ट्रेट लाइन के ऊपर है। ओके, तो उस टाइप के हम जो ओव्यूल को क्या बोलेंगे, ऑर्थोट्रोपस, एनाट्रोपस, कैम्फिलोट्रोपस या फिर एम्फीट्रोपस। तो उस टाइप को हम बोलते हैं ऑर्थोट्रोपस। इस टाइप के क्या बोलते हैं हम, ऑर्थोट्रोपस बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 72 है, meiosis is best observe in dividing. Meiosis जो है वो कब बेस्ट ऑब्जर्व हो सकती है, cells of the apical meristematic, cell of lateral meristematic, microspore and anther wall या फिर माइक्रोस्पोरोसाइट। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा माइक्रोस्पोरोसाइट, क्योंकि माइक्रोस्पोरोसाइट के अंदर क्या होती है, मियोटिक डिवीजन होती है। तो हम मियोसिस देख सकते हैं एपिकल, लेटरल या फिर हम एंथर वॉल के अंदर जो है वो माइटोटिक देख सकते हैं, बट माइक्रोस्पोरोसाइट के अंदर मियोसिस उन्होंने पूछा है। ओके, नेक्स्ट हम बात कर रहे थे question number 73, point out the odd one, यानी बिल्कुल तीन तो एक जैसे हैं बट एक इनमें से ओड है, न्यूसिलस, एम्ब्रियोसेक, माइक्रोपाइल या फिर पोलन ग्रेन। तो आपका माइक्रोपाइल, एम्ब्रियोसेक और न्यूसिलस जो है वो फीमेल गेमेटोफाइट के पार्ट है, बट पोलन ग्रेन जो है वो मेल गेमेट, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, ये इन सबसे अलग है। क्वेश्चन नंबर 74 देख लेते हैं, पोलिनेशन अकर्स इन, पोलिनेशन किसके अंदर होगा, Bryophyta, angiosperm, pteridophyta, angiosperm, angiosperm and gymnosperm, angiosperm and fungi. Fungi के अंदर या फिर टेरिडोफाइट या ब्रायोफाइट के अंदर पोलिनेशन नहीं होता है, केवल वाटर के थ्रू वहाँ पे गेमेट ट्रांसफर होते हैं, फंजाई के अंदर भी नहीं होंगे। आंसर आएगा option C, angiosperm and gymnosperm के अंदर सीड फॉर्मेशन होता है, वहाँ पे पोलिनेशन होता है। क्वेश्चन नंबर 75 है, entry of pollen tube through micropyle is, जो माइक्रोपाइल के थ्रू जो है वो अगर पोलन ट्यूब की एंट्री हो रही है उसको क्या बोलेंगे, चैलेजोगेमी, मीजोगेमी, पोरोगेमी या फिर स्यूडोगेमी। तो उस चीज़ को हम बोलते हैं पोरोगेमी। आंसर आ जाएगा option C, porogamy. Question number 76 है, female gametophyte of angiosperm is represented by. Female gametophyte जो होता है एंजियोस्पर्म के उसको किससे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ओव्यूल से, मेगास्पोर मदर सेल, एम्ब्रियोसेक या फिर न्यूसेलस। तो फीमेल गेमेटोफाइट क्या होता है आपका, एम्ब्रियोसेक होता है। आंसर आ जाएगा option C. Question number 77 देख लेते हैं, है male gametophyte of angiosperm monocot is. Male gametophyte जो होता है एंजियोस्पर्म मोनोकोट का उसको क्या बोलेंगे, माइक्रोस्पोरेंजियम, न्यूसिलस, माइक्रोस्पोर या फिर स्टेमनम। तो मेल गेमेटोफाइट को हम बोलते हैं माइक्रोस्पोर। आंसर आ जाएगा option C.
नंबर आपका 78, what is which is correct statement. Okay, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। Gametes are invariably haploid, spores are invariably haploid, gametes are generally haploid, या फिर both spore and gamete are invariably haploid. Spores जो होते हैं वो जनरली डिप्लॉइड भी हो सकते हैं, आपके गेमीट जो होते हैं वो हमेशा हैप्लॉइड ही होंगे, और बोथ स्पोर एंड गेमीट जो हमेशा हैप्लॉइड नहीं होते, गेमीट हमेशा हैप्लॉइड होंगे। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन से, ये बिल्कुल करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन नंबर हम देख लेते हैं 79, generative cell was destroyed by the laser but a normal pollen tube was still found because. Generative cell जो है उसको हमने डिस्ट्रॉय कर दिया है बट फिर भी एक नॉर्मल पोलन ट्यूब बन रही है, क्यों? Vegetative cell is not damage, क्या वेजिटेटिव सेल डैमेज नहीं हुआ इस वजह से, या फिर the content of the killed generative cell stimulate the pollen growth कर रहे हैं, या फिर laser beam stimulate growth of pollen tube करिए, या फिर region of the emergence of pollen tube is not harmed. Okay, तो पोलन ट्यूब का जो एमरजेंस वाला पार्ट है वो हार्म नहीं हुआ है। तो एक्चुअल में अगर लेजर से हमने जनरेटिव सेल डैमेज कर भी दिया है तो वहाँ पे क्या हो रहा है कि वेजिटेटिव सेल नहीं डैमेज हुआ है, उस वजह से वहाँ पे क्या बन जाएगी आपकी पोलन ट्यूब जो वो ग्रो कर जाएगी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 80 देख रहे हैं। Total number of meiotic division required for the forming 100 zygotes and 100 grains of wheat is. 100 zygote बनाने हैं और 100 जो है वो ग्रेन बनाने हैं। ग्रेन मीन्स क्या होगा, सीड बनाने हैं। तो अगर सीड बनाने हैं तो सिंपल सा क्या होगा, 100 तो हमें जो डायरेक्ट डिवीजन लगेगी क्योंकि हमें फीमेल गैमेट बनाने हैं, और अगर हमें 25 देखें तो 25 अगर म्योटिक डिवीजन हो रही है तो वो 100 पोलन ग्रेन बना लेंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी 125। क्वेश्चन नंबर 81 है 1988 का, male gametophyte of angiosperm is shed at. Male gametophyte जो होता है एंजियोस्पर्म का वो किस पे स्टेज होता है, 4 celled pollen grain, 3 celled microspore mother cell या फिर एंथर। तो एक्चुअल में वो 3 सेल्ड पोलन ग्रेन होते हैं, दो मेल गेमेट होते हैं और एक आपका वेजिटेटिव सेल होता है, तो 3 सेल स्टेज पे पोलन ग्रेन जो होता है होता है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। अब हम डबल फर्टिलाइजेशन के क्वेश्चन देखने वाले टॉपिक से। यहाँ से neet 2019 का क्वेश्चन है, question number 82, what is the fate of the male gamete discharge in the synergid. यानी जब मेल गेमेट डिस्चार्ज कर दिए जाते हैं सिनर्गिड में तो उसके बाद क्या होता है, one fuse with the egg and other fuse with the central cell nuclei, one fuse with the egg and other degenerate in the synergid, all fuse with the egg, one fuse with the egg, others fuse with the synergid nucleus. तो एक्चुअल में जब मेल गेमेट डिस्चार्ज कर दिए जाते हैं सिनर्गिड के पास तो डबल फर्टिलाइजेशन होती है, यानी एक जो होता है वो एग से, से फ्यूज करती है और अदर जो गेमेट होता है वो सेंट्रल सेल न्यूक्लियस से फ्यूज करता है, तभी होता है डबल फर्टिलाइजेशन। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमसे पूछा गया है डबल फर्टिलाइजेशन neet 2018 के अंदर ही डबल फर्टिलाइजेशन इज, यानी डबल फर्टिलाइजेशन क्या है। और ऑप्शन ए दिया गया fusion of two male gamete of a pollen tube with two different egg. B दिया गया fusion of one male gamete with two pollen nuclei, fusion of two male gamete with one egg and syngamy and triple fusion.
तो एक्चुअली में सिनगेमी एंड ट्रिपल फ्यूजन को ही बोला जाता है डबल फर्टिलाइजेशन। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट 84 क्वेश्चन में वापस पूछा गया double fertilization is exhibited by, 2017 का क्वेश्चन है, डबल फर्टिलाइजेशन किसके अंदर होती है? Algae, fungi, angiosperm and gymnosperm. तो सिंपल है, flowering plants के अंदर ही हमें डबल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलती है, यानी एंजियोस्पर्म हमारा आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा AIPMT 2012 मेन से, which one of the following statement is wrong. हमें यहाँ पर रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है। When pollen is shed at two stage double fertilization does not take place. Vegetative cell is larger than the generative cell. C है pollen grain in some plant remain viable for months and option D है intine is made up of cellulose and pectin. तो एक्चुअल में यहाँ पे हमसे रॉन्ग स्टेटमेंट पूछी गई है। When pollen has a two cell stage, यानी अगर दो सेल स्टेज में वो शेड कर दिया जा रहा है केवल जनरेटिव और वेजिटेटिव सेल, तो क्या डबल फर्टिलाइजेशन नहीं होगी? जी नहीं होगी। एक्चुअल में होगा क्या कि जैसे ही स्टिग्मा के पास पहुंचेगा तो जो आपका जनरेटिव सेल है वो डिवाइड कर लेगा, टू मेल गैमेट बना लेगा, तो डबल फर्टिलाइजेशन तो होगी ही होगी। तो ये यहाँ पे ये लिखा गया कि टू सेल स्टेज पे अगर वो साइड हो रहा है तो डबल फर्टिलाइजेशन नहीं होगी, ये बिल्कुल इनकरेक्ट इन्होंने लिखा है। ओके, क्वेश्चन नंबर 86 है, through which cell of the embryo sac does the pollen tube enter the embryo sac. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना कि एम्ब्रियो सेक में जो है आपकी जो पोलन ट्यूब होती है वो कहाँ पर एंटर करती है, कैसे एंटर करती है, एग सेल के पास से या फिर परसिस्टेंट सिनर्गिड या फिर डीजनरेटेड सिनर्गिड या फिर सेंट्रल सेल। तो एक्चुअल में होता क्या है आपका यहाँ पर जो होते हैं वो टू सिनर्गिड होते हैं, यहाँ पर फिलीफॉर्म अपरेचर्स होते हैं और आपका उसके पास में होता है एग सेल। तो एक्चुअल में जब पोलन ट्यूब जो है एंट्री करती है तो वो पोलन ट्यूब को जगह देने के लिए जो दो सिनर्गिड सेल्स होते हैं हमारे पास टोटल, उनमें से एक डीजनरेट हो जाता है। तो जब वो डीजनरेट हो जाएगा तब वहाँ से जो वो पोलन ट्यूब एंटर करेगी। तो एक्चुअल में आंसर आएगा ऑप्शन सी, जब सिनर्गिड जो है वो डीजनरेट हो जाता है वहाँ से पोलन ट्यूब एंट्री करती है। Question number 87, in angiosperm pollen tube liberate their male gamete into, जो आपके मेल गैमेट है वो कहाँ पे रिलीज किए जाते हैं, सेंट्रल सेल में, एंटीपोडल सेल या फिर एग सेल या फिर सिनर्गिड। तो एक्चुअल में जो पोलन ट्यूब होती है वो वहाँ पे अपने मेल गैमेट्स कहाँ पे रिलीज कर देती है, सिनर्गिड के पास में। तो यहाँ पर हमारा आंसर जो आएगा वो आएगा ऑप्शन डी, सिनर्गिड के पास में जाने के बाद वो उसे रिलीज कर देती है ताकि एक फ्यूज कर जाए एग सेल से एंड सेकंड जो वो फ्यूज कर जाए सेंट्रल सेल से। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं question number 88, endosperm is form during the double fertilization by, यानी एंडोस्पर्म जो है वो कब बनता है डबल फर्टिलाइजेशन के अंदर, two polar nuclei and one male gamete, one polar nuclei and one male gamete, ovum and male gamete, या फिर two polar nuclei and two male gamete. तो एक्चुअल में ट्रिपल फ्यूजन क्या होता है, जहाँ पर टू पोलर न्यूक्लियाई जो वन मेल गैमेट के साथ फ्यूज करती है तो वहाँ पर हमारा एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा 89 नंबर क्वेश्चन है जो कि 1998 और 96 में आ चुका है। The role of double fertilization in angiosperm is to produce, यानी डबल फर्टिलाइजेशन जो होता है उसमें रोल में क्या प्रोड्यूस होता है, कोटिलिडन, एंडोकार्प, एंडोस्पर्म या फिर इंटेग्यूमेंट। तो एक्चुअल में वहाँ पे एंडोस्पर्म जो होता है वो प्रोड्यूस होता है आफ्टर ट्रिपल फर्टिलाइजेशन, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 19 है, double fertilization is characteristics of. Double fertilization किसका कैरेक्टरिस्टिक है? एंजियोस्पर्म, एनाट्रोपस, जिम्नोस्पर्म, ब्रायोफाइट। अभी पढ़ गए एंजियोस्पर्म, आंसर आ जाएगा option A. Okay, question number हमारा 91 है, double fertilization is the fusion of. Double fertilization के अंदर किसका फ्यूजन होता है? टू एग्स का, two egg and pollen nuclei with pollen nuclei, two one male gamete with egg and other with the synergid, या फिर one male gamete with the and other with the secondary nucleus. तो जो सेकेंडरी न्यूक्लियस होती है उनको हम बोलते हैं पोलन न्यूक्लियस, यानी एक्चुअल में दो न्यूक्लियस मिलकर बनाती है सेकेंडरी न्यूक्लियस। ओके, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। यहाँ पे हमारे क्या होता है, डबल फर्टिलाइजेशन होता है इनके बीच में जब फ्यूजन होता है तो। ओके, नेक्स्ट हमारा 92 नंबर क्वेश्चन है। 92 नंबर क्वेश्चन में देख लेते हैं कि हमसे पूछा गया सिनगेमी क्या होता है। Fusion of gametes, fusion of cytoplasm, fusion of two similar pores या फिर fusion of two similar spores. तो हमारा आंसर आ जाएगा जब गैमीट्स फ्यूज करती है मेल और फीमेल तो वो कहलाता है सिनगेमी। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 93 है, which of the following pair have haploid structure. वापस ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से हैप्लॉइड स्ट्रक्चर कौन सा होगा? Nucellus, antipodal cell, antipodal egg cell, antipodal and megaspore mother cell, nucellus and primary endosperm nucellus. तो सबसे पहले न्यूसिलस नहीं हो सकता यहाँ पर, मेगास्पोर मदर सेल भी डिप्लॉइड होता है, तो हमारा आंसर आ जाएगा एंटीपोडल एंड एग सेल जो होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा 94 नंबर क्वेश्चन है, double fertilization and triple fusion were discovered by. बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे आ सकता है बट जनरली नहीं आता है, अब साइंटिस्ट वगैरह यहाँ से कुछ दिया भी नहीं हुआ ncert में। ये आपका 1988 का क्वेश्चन है। तो पूछा है ट्रिपल फर्टिलाइजेशन, डबल फर्टिलाइजेशन जो होता है, ट्रिपल फ्यूजन उसके अंदर वो किसने डिस्कवर की थी? हॉफमेस्टर ने, नेवेस्किन या फिर ग्वेगान ने या फिर लीवन हुक ने या फिर स्टार्सबर्गर ने। तो एक्चुअल में जो ये दोनों चीज़ें जो है वो आपकी डिस्कवर की थी नेवेस्किन एंड ग्वेगार्ड। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, चलिए अब हम बात करने वाले हैं post fertilization structure and events के बारे में। यहाँ से भी हमारा neet 2019 का क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर है 95। तो यहाँ पे पूछा गया persistent nucellus in the seed is known as. जो न्यूसिलस अगर बच जाता है सीड के अंदर तो उसको क्या बोलेंगे? टेगमन, चलाजल या फिर पेरिस्पर्म या फिर हाइलम। तो उसको हम बोलते हैं पेरिस्पर्म। प्योर ncert बेस्ड है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन भी neet 2019 का है, which one of the following statement regarding post fertilization development in flowering plant is incorrect. हमसे पूछा है इनकरेक्ट बताना है। Ovule developed into embryo sac, ovary develop into fruit, zygote develop into embryo, central cell develop into endosperm. तो इन्होंने कहा है कि ओव्यूल जो होता है वो डेवलप होता है एम्ब्रियो सेक में। जी नहीं, एम्ब्रियो सेक डेवलप होता है एम्ब्रियो के अंदर। तो एम्ब्रियो सेक जो होता है वो आपका ओव्यूल के अंदर ही होता है, ओव्यूल डेवलप नहीं होता है। ये हमारे यहाँ पे जो लिखा गया है वो इनकरेक्ट है और बाकी सभी जो है वो थ्री हमारे करेक्ट हैं। ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट 97 नंबर क्वेश्चन की तरफ और 97 में पूछा गया है 2016 फेज वन का है। The coconut water from the tender coconut represent, यानी जो कोकोनट होता है उसके अंदर जो कोकोनट वाटर होता है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है? Free nuclear pro pro embryo, free nuclear endosperm, endocarp या फिर फ्लैसी मीजोकार्प। तो हमारा आंसर आ जाएगा फ्री न्यूक्लियर बट एंडोस्पर्म होता है वो, ओके, जो कोकोनट वाटर होता है। 98 नंबर क्वेश्चन है 2015 का, coconut water from a tender coconut is, यानी कोकोनट वाटर क्या होता है? Inner most layer of the seed coat, degenerative nucellus, immature embryo या फिर फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म। तो अभी पढ़ा था ये क्या होता है, हमारा फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 99 है 2015 का, which one of the following fruit is parthenocarpic. यहाँ से हमें बताना है कि पार्थेनोकार्पिक कौन सा फ्रूट है, जैक फ्रूट, बनाना, ब्रिंजल या फिर एप्पल। तो एक्चुअल में जो नॉन सीड प्लांट होते हैं, तो यहाँ पर हमारा बिल्कुल साफ दिया हुआ है ncert में, बनाना जो है वो पार्थेनोकार्पिक फ्रूट है। ओके, नेक्स्ट हमारा हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, non albuminous seed is produced in, जो नॉन एल्ब्यूमिनस सीड होते हैं वो किसके अंदर प्रोड्यूस होते हैं, मेज के अंदर, कैस्टर, वीट या फिर आपका पी। तो हम इसका जो बहुत ही आसानी से आंसर आ जाएगा मेज। मेज क्या होता है आपका नॉन एल्ब्यूमिनस सीड होता है। ओके, नेक्स्ट हमसे पूछा गया seed coat is not thin membranous in, यानी जो सीड कोट होती है वो किसके अंदर थिन नहीं होती है, ग्राउंड नट के अंदर, ग्राम के अंदर, मेज के अंदर या फिर कोकोनट के अंदर। तो जो आपका कोकोनट होता है वहाँ पे जो सीड कोट होती है वो थिन नहीं होती है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमसे पूछा गया perisperm differ from endosperm in. Perisperm क्या होता है, जो आपका न्यूसिलस होता है, जो परसिस्टेंट न्यूसिलस होता है उसी को हम बोलते हैं पेरिस्पर्म। तो वो एंडोस्पर्म से कैसे डिफरेंट है? Being a diploid tissue, its formation by the fusion of secondary nucleus with several sperm, being a haploid tissue या फिर बीइंग नो रिजर्व मटेरियल। तो आपका जो पेरिस्पर्म होता है वो डिप्लॉइड होता है और आपका एंडोस्पर्म होता है वो ट्रिप्लॉइड होता है। तो यहाँ पर जो पेरिस्पर्म है वो डिप्लॉइड है, इसीलिए यहाँ पर ये क्या है, बीइंग ए डिप्लॉइड टिश्यू जो वो पेरिस्पर्म डिफर होता है एंडोस्पर्म से। NEET 2013 का है। ओके, क्वेश्चन नंबर 103 है, albuminous seed store their reserve food material mainly in. जो एल्ब्यूमिनस सीड होते हैं वो जनरली अपना रिजर्व फूड मटेरियल कहाँ पर स्टोर करते हैं, एंडोस्पर्म, कॉटिलिडन, हाइपोकोटाइल या फिर पेरिस्पर्म। तो हमारा बहुत ही आसानी से आंसर आ जाना चाहिए कि कहाँ पे होता है, एंडोस्पर्म के अंदर रिजर्व फूड मटेरियल होता है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 104, कर्नाटका NEET 2013 के अंदर एग्जाम में आया हुआ है। The viability of seed is tested by, जो सीड होता है उसकी वायबिलिटी कितनी है उसको किस चीज़ से टेस्ट किया जाता है, two six dichlorophenol indophenol, two three five triphenyl tetrazolium chloride या फिर डी एम एस ओ या फिर सेफरेनिन। तो बहुत ही आसानी से हमारा आंसर आ जाना चाहिए ऑप्शन बी। यहाँ पर two three five triphenyl tetrazolium जो क्लोराइड है तो उसका केमिकल का यूज़ करके हम सीड की वायबिलिटी को टेस्ट करते हैं। ओके, जो कि हमें बहुत लॉन्ग टाइम तक जो सीड मिल जाते हैं, जो काफ़ी मतलब बहुत पुराने जो सीड्स होते हैं, ओके, वन थाउजेंड टू थाउजेंड ईयर्स पुराने जो सीड होते हैं उनसे। ओके, नेक्स्ट हमारा 105 है, two plants can be conjugaly said to belong to the same species if. दो प्लांट हम ये बोल सकते हैं कि सेम स्पीसीज से बिलोंग कर रहे हैं, कब बोल सकते हैं?
Have more than 90% similar genes, look similar and possess identical secondary metabolism, have same number of chromosome और can reproduce freely with each other and form seed. तो हम सेम स्पीसीज का बोल सकते हैं जब वो आपके फ्रीली रिप्रोड्यूस कर पाए ईच अदर, एक से दूसरे के साथ और सीड्स बना पाए, तो उन्हें हम बोल सकते हैं कि वो सेम स्पीसीज से बिलोंग करते हैं। आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 106 है, in a cereal grain single cotyledon of embryo is represented by. जो सिंगल आपका कोटिलेडन होता है उसको किससे रिप्रेजेंट कर सकते हैं? कोलियोप्टाइल, कोलियोराइजा, स्कूटेलम या फिर प्रोफाइलम। तो हमारा बहुत ही आसानी से आंसर आ जाएगा स्कूटेलम। जो हमारा सिंगल कोटिलेडन होता है उसको हम स्कूटेलम भी बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर 107 है 1998 के लिए, the embryo in sunflower has. तो सनफ्लावर के अंदर जो एम्ब्रियो होता है उसमें क्या होगा? Two cotyledon, many cotyledon, no cotyledon या फिर वन कोटिलेडन। यानी सिंपल सा पूछना चाह रहे हैं कि सनफ्लावर जो होता है वो डाइकोट होता है या फिर मोनोकोट होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो आपका सनफ्लावर होता है वो डाइकोट होता है। तो आंसर आ जाएगा टू कोटिलेडन्स। ओके, नेक्स्ट चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 108 की तरफ। Embryo sac occur in, embryo sac किसके अंदर मिलेगा? एम्ब्रियो के अंदर, axis part of embryo, ovule के अंदर या फिर एंडोस्पर्म। तो सिंपल है, ओव्यूल के अंदर हमें मिलता है एम्ब्रियो सेक। ओके, नेक्स्ट हमसे पूछा गया है पेरिस्पर्म इज, पेरिस्पर्म क्या होता है 1990, 89 और 1988 में। Perisperm is remnant of endosperm, persistent nucellus, peripheral part of the endosperm या फिर डिसइंटीग्रेटेड सेकेंडरी न्यूक्लियस। तो जो परसिस्टेंट न्यूक्लियस होती है उसी को हम बोलते हैं पेरिस्पर्म। ये आपका कितनी बार, 2 से 3 बार क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट हम बात करने वाले टेगमन डेवलप फ्रॉम। जो टेगमन होता है वो किससे डेवलप होता है? फ्यूनिकुलस, चलाजल, इंटर इंटेग्यूमेंट या फिर आउटर इंटेग्यूमेंट। तो हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा इनर इंटेग्यूमेंट। इनर इंटेग्यूमेंट से जो वो टेगमन डेवलप होता है। ओके, अब हम बात करने वाले हैं एपोमिक्सिस एंड पॉली एम्ब्रियोजोनी के बारे में, पहली एम्ब्रियोनी के बारे में और एपोमिक्सिस के बारे में। तो अब हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पे क्या होता है क्या नहीं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं seed formation. Triple one number question है, 2016 में आ चुका है। Seed formation without fertilization in flowering plants involve the process of. अगर सीड फॉर्मेशन हो रहा है विदाउट फर्टिलाइजेशन उसको क्या बोलेंगे? सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन, एपोमिक्सिस, स्पोरुलेशन या फिर बडिंग। तो बात ही होती है उसी को हम बोलते हैं एपोमिक्सिस। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 112 की तरफ। Nuclear polyembryony is reported in the species of. यानी न्यूक्लियर पॉली एम्ब्रियोनी किसके अंदर रिप्रेजेंट कर सकते हैं? सिट्रस के अंदर, गॉस्पियम के अंदर, ट्राइटिकम या फिर ब्रासिका। तो जो सिट्रस प्लांट होते हैं, ओके, जैसे आपका ऑरेंज हो गया, लेमन हो गया, इनके अंदर पॉली एम्ब्रियोनी देखने को मिल सकती है। तो हमारा आंसर आ जाएगा सिट्रस प्लांट। ओके, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं question number 113, what is common between vegetative reproduction and apomixis. Vegetative reproduction और एपोमिक्सिस में क्या चीज़ कॉमन है? Both are applicable to only dicot plant, both bypass the flowering phase, both occur round the year, both produce progeny identical to the parent. तो एक्चुअल में जो एपोमिक्सिस होता है वो एक तरह से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही होता है, बट मिमिक्स करने की कोशिश करता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी एसेक्सुअल होता है, वहाँ पे कोई भी वेरिएशन नहीं आ सकता। तो both produce progeny identical to the parent, ये हमारा आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 114 के बारे में। Apomictic embryo in the citrus arise from. जो एपोमिक्टिक एम्ब्रियो होता है सिट्रस के अंदर वो कहाँ से एराइज होता है? सिनर्गिड से, maternal sporophytic tissue in ovule से, एंटीपोडल सेल से या फिर डिप्लॉइड से। तो हमारा बहुत ही आसानी से आंसर आ जाएगा एपोमिक्टिक जो सीड्स बनते हैं वो हमारे ओव्यूल से बनते हैं। तो मैटरनल स्पोरोफिटिक जो टिश्यू होता है ओव्यूल के अंदर उससे बनेंगे, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं question number 115। In a type of apomixis known as adventive embryony, embryos develop directly from the. तो हमसे पूछा गया कि जो एपोमिक्सिस होता है जिसको हम एडेंटिव एम्ब्रियोनी बोलते हैं, वहाँ पे एम्ब्रियो डेवलप किससे होता है? न्यूसिलस और इंटेग्यूमेंट से, जाइगोट से, सिनर्गिड और एंटीपोडल इन एम्ब्रियो से या फिर accessory embryo sac in the ovule से। तो हमारे यहाँ पर आंसर आ जाएगा न्यूसिलस और इंटेग्यूमेंट्स जो होता है वहाँ पे हमारा एम्ब्रियो डेवलप होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 116, adventive embryony in citrus is due to. Adventive embryo जो सिट्रस के अंदर होता है वो किसकी वजह से होता है? न्यूसिलस की वजह से, इंटेग्यूमेंट, जाइगोटिक एम्ब्रियो या फिर फर्टिलाइज्ड एग से। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा न्यूसिलस की वजह से। न्यूसिलस जो होता है वो एडेंटिव एम्ब्रियोनी सिट्रस के अंदर डेवलप होता है। ओके, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 117, the poly embryony commonly occurs in. जो पॉली एम्ब्रियोनी होती है वो कॉमनली किस में होती है? टोमेटो के अंदर, पोटैटो, सिट्रस या फिर टर्मरिक। तो काफ़ी बार कर चुके हैं, आंसर आ जाएगा सिट्रस के अंदर पॉली एम्ब्रियोनी देखने को मिलती है। नेक्स्ट हमारा 118 क्वेश्चन है, study of formation, growth and development of new individual from an egg is. एक एग से अगर हम किसी चीज़ को फॉर्मेशन करें, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करें, तो उस चीज़ को क्या बोलेंगे? एपोमिक्सिस, पॉलीएम्ब्रियो, एम्ब्रियोजेनी या फिर साइटोलॉजी। तो बहुत ही आसानी से हमारा आंसर आ जाएगा, उस चीज़ को हम बोलेंगे एम्ब्रियोलॉजी। तो हम स्टडी कर रहे हैं कि हमारे अंदर जो है वो एग से कैसे यहाँ पर नया इंडिविजुअल बनेगा, तो उसको हम बोलते हैं एम्ब्रियोलॉजी। ओके, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं 119 में, न्यूसिलर एम्ब्रियो इज। जो न्यूसिलर एम्ब्रियो होता है वो क्या होता है? Amphimictic haploid, amphimictic diploid, amphi apomictic haploid या फिर एपोमिक्टिक डिप्लॉइड। तो हमारे यहाँ पे जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन डी, उसको हम बोलते हैं एपोमिक्टिक, क्योंकि एपोमिक्सिस होती है ना वहाँ पे। ओके, तो विदाउट फर्टिलाइजेशन होता है तो हमारा आंसर आ जाएगा एपोमिक्टिक डिप्लॉइड जो होता है उसी टिश्यू से हमारा न्यूसेलर एम्ब्रियो बन जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर है 120, development of an organism from female gamete egg without involving fertilization. यानी हम जो है वो एक ऑर्गेनिज्म बना रहे हैं फीमेल गैमेट से और बट फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे? एडेंटिव एम्ब्रियोनी, पॉली एम्ब्रियोनी, पार्थेनोकार्पी या फिर पार्थेनोजेनेसिस। तो हम उस चीज़ को क्या बोलेंगे? उस चीज़ को हम बोलेंगे पार्थेनोजेनेसिस। तो हमारा आंसर आ जाएगा option D, parthenogenesis. Okay, next हमारा क्वेश्चन नंबर है 121, formation of gametophyte directly from sporophyte without meiosis. अगर हम स्पोरोफाइट से गैमेटोफाइट बना रहे हैं बट विदाउट मियोसिस, तो उस चीज़ को क्या बोलेंगे? एपोस्पोरी, एपोगेमी, पार्थेनोजेनेसिस या फिर एम्फीमिक्सिस। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा एपोस्पोरी, उस चीज़ को हम बोलते हैं एपोस्पोरी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर है 122, प्रोथैलस जो कि आपकी गेमेटोफाइट है give rise to fern plant sporophyte without fertilization. अगर गेमेटोफाइट स्पोरोफाइट को बना रहा है विदाउट फर्टिलाइजेशन वो क्या कहलाएगा? एपोस्पोरी, एपोगेमी, पार्थेनोकार्पी या फिर पार्थेनोजेनेसिस। तो उस चीज़ को हम बोलते हैं एपोगेमी। तो आपको एपोस्पोरी पता चल गया। एपोस्पोरी होता है जब गेमेटोफाइट स्पोरोफाइट बनाता है, सॉरी जब आपका स्पोरोफाइट गेमेटोफाइट बनाता है तो उसको हम बोलते हैं एपोस्पोरी, और जब आपका गेमेटोफाइट जो होता है वो स्पोरोफाइट बनाता है तब हम उसको बोलते हैं एपोगेमी। तो ये सब कुछ था इस वीडियो को लेकर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।